दक्कन के पठार के बाद अब हम दूसरा जो अध्ययन करने जा रहे हैं ये है मध्यवर्ती पठार। बच्चों, मध्यवर्ती पठार जो है यह पश्चिमी अरावली, दक्षिणी सतपुड़ा के पठार का भाग है और इसकी जो उत्तरी सीमा है यह अरावली श्रेणी ही बनाती है। यहाँ पर यदि हम अरावली श्रेणी को देखें तो यह लगभग 800 किलोमीटर के क्षेत्र में व्याप्त है और पूर्व में जो पूर्व कैम्ब्रियन का जो भाग है यह इस अरावली के अंतर्गत आता है। यहाँ पर क्वार्ट्जाइट, नाइस और शिष्ट प्रकार की चट्टानें पाई जाती है। इस क्षेत्र में आप देख रहे हैं लूनी और बनास नदी की घाटियाँ है और यहाँ का सबसे ऊंचा शिखर जो है यह माउंट आबू है, जिसकी ऊंचाई लगभग 1722 मीटर है। इसके बाद इस क्षेत्र का दूसरा प्रमुख हिस्सा जो है मध्यवर्ती पठार का, यह है पूर्वी राजस्थान का हिस्सा। यह विंध्यन युगीन बलुआ पत्थर से निर्मित है। इसके अलावा यहाँ पर चूना पत्थर, शेल की चट्टानें भी पाई जाती है। यहाँ पर इस क्षेत्र का जो धरातल है पूरी तरीके से उर्मिल या लहरदार धरातल यहाँ पर पाया जाता है और इस क्षेत्र में लगभग 60 से 120 मीटर की ऊंचाई वाले कगार और कहीं-कहीं पर गर्त भी यहाँ देखने को मिलती है। फिर तीसरा जो प्रमुख क्षेत्र है इसे हम कहते हैं चंबल बेसिन का क्षेत्र। चंबल बेसिन में जलोढ़क का जमाव है। इस क्षेत्र में, चंबल के क्षेत्र में बहुत अधिक काट-छाट हो गए हैं और बहुत अधिक बीहड़ों का निर्माण हुआ है। यहाँ पर जो निचले मार्ग है ये काफ़ी विस्तृत और वृहत खड्डों के रूप में विकसित हुआ है। वास्तव में चंबल नदी क्या है, एक भ्रंश घाटी से होकर के बहती है। इसकी कुछ सहायक नदियां जिसमें बनास और काली सिंध और उसके साथ ही पार्वती नदी है, ये दोनों नदियां पार्वती नदियां कहलाती है। फिर बुंदेलखंड का पठार।
यह भी मध्यवर्ती पठार का एक हिस्सा है। यहाँ पर नाइस और ग्रेनाइट प्रकार की चट्टानें पाई जाती है और यह संपूर्ण क्षेत्र समतल है, लेकिन बीच से यह क्षेत्र कुछ गुंबदाकार रूप में उभर गया है। यहाँ की जो पहाड़ियाँ हैं यह गुंबदाकार पहाड़ी के रूप में देखी गई है। अगला है विंध्यन पठार। जो विंध्य पठार है यह बुंदेलखंड से सोन नदी की घाटी तक व्याप्त है। यहाँ पर बलुआ पत्थर का जो स्वरूप है वो क्षैतिजिक अवस्था में देखने को मिलते हैं। क्षैतिजिक संस्तर यहाँ पर बलुआ पत्थर के विद्यमान है। इसकी सबसे अधिक ऊंचाई जो है यह भांडेर और कैमूर श्रेणी में देखने को मिली है। यहाँ पर गंगा की जो सहायक नदियाँ है जिसमें टौंस और करमनासा नदियाँ जो है ये इस क्षेत्र की प्रमुख नदी है। इसके बाद सोन घाटी का क्षेत्र, सोन घाटी का क्षेत्र भी यहाँ कैमूर की कगार से यह कुछ नीचे लगभग 480 मीटर की लंबाई में फैला हुआ है। फिर इसके बाद मालवा का पठार आता है जो लावा युक्त मिट्टी से बना है और इसमें चंबल, सिंध, बेतवा और के नदियों का प्रवाह देखने को मिलता है। फिर विंध्य श्रेणी, इसके पहले हमने विंध्य पठार का उल्लेख किया था। यहाँ पर विंध्य श्रेणी जो मालवा के पठार के तीव्र कगार से होकर के बहती है। वास्तव में यह नदी जो है यह रिफ्ट घाटी से होकर बहती है और इसकी जो उत्तरी दीवार है यह काफ़ी खड़ी और ऊंची दीवार है। यहाँ पर लावा और बलुआ पत्थर तथा शेल प्रकार की चट्टानें पाई जाती हैं। फिर आगे हम देखेंगे छोटा नागपुर का पठार। बच्चों ये नाम आपने जाना होगा, सुना होगा, ये बहुत प्रसिद्ध नाम है जो आर्कियन युग की नाइस चट्टानों से बना हुआ है। इसके उत्तर में हजारीबाग की श्रेणी है और उत्तर पूर्व में राजमहल की पहाड़ियाँ देखने को मिलती है। इसके मध्य में दामोदर घाटी है जो एक प्रकार की भ्रंश घाटी है और यहाँ पर खनिजों के अथाह भंडार पाए जाते हैं। गोंडवाना में जो अवसादी शैलों से बना हुआ क्षेत्र है और यहाँ पर कोयले का जमाव सर्वाधिक हुआ है। यह नदी यहाँ की जो प्रमुख नदी है इसमें दामोदर, सुवर्णरेखा और कोयल यह प्रमुख नदी है। फिर महानदी का क्षेत्र या महानदी बेसिन का भी हम यहाँ पर अध्ययन करेंगे जो कि एक सरगुजा के पठार का निर्माण करती है दंडकारण्य, उड़ीसा की पहाड़ी, मैकाल की श्रेणी, वेनगंगा बेसिन से यह संपूर्ण महानदी बेसिन का क्षेत्र घिरा हुआ है। यहाँ की जो प्रमुख नदियाँ हैं इसमें महानदी और शिवनायत और उसकी सहायक नदियाँ जिसमें हसदो, मांड, तेल नदी प्रमुख है। फिर महानदी बेसिन के पूर्व में संपूर्ण क्षेत्र में उड़ीसा की पहाड़ियाँ विद्यमान हैं, जबकि महानदी तथा उड़ीसा पहाड़ी का जो दक्षिणी भाग है यहाँ पर दंडकारण्य पठार स्थित है और इस क्षेत्र में प्रमुख नदियाँ तेल, इंद्रावती, सबरी, गोदावरी ये प्रमुख नदियाँ हैं। बच्चों, आपने नाम सुना होगा चित्रकूट का और कुटुमसर की गुफाओं का, तो ये सभी यहाँ की इंद्रावती नदी में ही बनी हुई आकृतियाँ हैं। तो ये प्रमुख जो स्थलाकृति है ये मध्यवर्ती पठार की है। पठार का जो तीसरा भाग है इसे हम मेघालय के पठार के नाम से जानते हैं। मेघालय का पठार हिमालय की उत्पत्ति के समय ही जब भारतीय प्लेट जो है ये जब उत्तर पूर्व की ओर सरकने लगी थी तो उससे राजमहल की पहाड़ी और मेघालय के बीच में एक भ्रंश घाटी के कारण यह पठार अलग हो गया था। लेकिन कालांतर में इस क्षेत्र में जलोढ़क का जमाव हुआ और यह घाटी भरते चली गई और अब यह पठार हमारे जो दक्कन के पठार का एक हिस्सा बन गया है। यहाँ पर धारवाड़ क्रम की जो क्वार्ट्जाइट शेल और शिष्ट प्रकार की चट्टानें पाई जाती है। यहाँ की जो औसत ऊंचाई है वो 1400 से 1800 मीटर है और इस क्षेत्र का सबसे ऊंचा क्षेत्र शिलांग का पठार कहलाता है। इसका दक्षिणी ढाल काफ़ी तीव्र है। इसके पश्चिम में गारो की पहाड़ी लगभग 600 मीटर की ऊंचाई वाली और पूर्व में खासी और जयंती की पहाड़ियाँ विद्यमान हैं। यह जो क्षेत्र इसका सर्वोच्च शिखर जो है शिलांग शिखर है, जो कि 1961 मीटर है। मेघालय और पूर्वांचल के बीच में सूरमा घाटी यहाँ पर विद्यमान है। यह क्षेत्र खनिजों की दृष्टि से भी यह काफ़ी धनी क्षेत्र है। यहाँ के जो प्रमुख खनिज है, इसमें कोयला, लोहा, सिलेसनाइट, इसके अलावा यूरेनियम, यहाँ के चूना पत्थर ये प्रमुख खनिज है। वनस्पति भी यहाँ पर काफ़ी विस्तृत है और इस क्षेत्र के, इस क्षेत्र में वर्षा बहुत पर्याप्त मात्रा में होती है। दक्षिण पश्चिम मानसून जो है उसके कारण इस क्षेत्र में सर्वाधिक वर्षा होती है। सर्वाधिक वर्षा का जो स्थल है चेरापूंजी पहले से जाना जाता है, वर्तमान में मौसिनराम उसके निकट ही स्थित है। यह सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र है। अत्यधिक वर्षा के कारण इस क्षेत्र में प्रायः नग्न चट्टानें अधिक देखने को मिलती है, क्योंकि अपरदन काफ़ी तीव्रता से हो रहा है और उसके कारण चट्टानों का स्पष्ट रूप हमें देखने को मिलता है। खनिजों की दृष्टि से भी यह काफ़ी धनी क्षेत्र है। यहाँ के जो प्रमुख खनिज है, इसमें कोयला, लोहा, सिलेसनाइट, इसके अलावा यूरेनियम, यहाँ के चूना पत्थर ये प्रमुख खनिज है। वनस्पति भी यहाँ पर काफ़ी विस्तृत है और इस क्षेत्र के, इस क्षेत्र में वर्षा बहुत पर्याप्त मात्रा में होती है। दक्षिण पश्चिम मानसून जो है उसके कारण इस क्षेत्र में सर्वाधिक वर्षा होती है। सर्वाधिक वर्षा का जो स्थल है चेरापूंजी पहले से जाना जाता है, वर्तमान में मौसिनराम उसके निकट ही स्थित है। यह सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र है। अत्यधिक वर्षा के कारण इस क्षेत्र में प्रायः नग्न चट्टानें अधिक देखने को मिलती है, क्योंकि अपरदन काफ़ी तीव्रता से हो रहा है और उसके कारण चट्टानों का स्पष्ट रूप हमें देखने को मिलता है। तो ये तो बच्चों दक्कन के पठार की तीन प्रमुख स्थितियाँ हुई। इसके बाद भारत का जो वर्गीकरण भौतिक स्वरूप का किया गया है, इसमें अगला वर्गीकरण कहलाता है तटीय मैदान का। बच्चों, आप जानते हैं कि पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट, इन दोनों के किनारे में कुछ तटों, तट स्थित है और यह समतल मैदानी भाग है। आइए हम इसका अध्ययन करें। ये जो तटीय मैदान है, इस मैदान को दो भागों में बांटा गया है। पहला है पूर्वी तटीय मैदान और दूसरा पश्चिमी तटीय मैदान।
पूर्वी तटीय मैदान जो है ये गंगा के डेल्टा से दक्षिण में कन्याकुमारी अंतरीप तक फैला हुआ है। इसकी जो कुल लंबाई है यह 1850 किलोमीटर है, जबकि इसकी चौड़ाई 100 से 120 किलोमीटर तक पाई जाती है। यह जो संपूर्ण क्षेत्र है इसे दो भागों में बांटा गया है। पहला जो कहलाता है उड़ीसा आंध्र का तटीय मैदान। उड़ीसा आंध्र का तटीय मैदान काफ़ी विस्तृत है, लगभग 1200 किलोमीटर लंबा यह क्षेत्र देखने को मिलता है। यहाँ पर बहुत सी नदियों के डेल्टा देखने को मिलते हैं, जिसमें महानदी, गोदावरी और कृष्णा का डेल्टा प्रमुख है। बच्चों, यहाँ पर जो महानदी का जो डेल्टा है इसमें ब्राह्मणी और वैतरणी इन तीनों के डेल्टा को यदि मिला दिया जाए तो यह क्षेत्र काफ़ी विस्तृत डेल्टा वाला क्षेत्र है। और इस क्षेत्र में बच्चों, आपने चिल्का झील का नाम सुना होगा, वह इसी क्षेत्र में विद्यमान है। फिर कृष्णा नदी का जो डेल्टा है वह चेन्नई और नेल्लोर के तटीय मैदान के पास में मिलता है। पुलिकट जो लैगून पर स्थित है वह भी यहीं पर पाया जाता है। और पुरानी पुलीन श्रेणी का जो श्रीहरिकोटा द्वीप है वह भी इसी पूर्वी तट में देखने को मिलता है। बच्चों, उड़ीसा आंध्र तट के बाद उसके दक्षिण में दूसरा तट है जिसे हम तमिलनाडु का मैदान कहते हैं। लगभग साढ़े छः सौ मीटर की लंबाई और 120 मीटर की चौड़ाई वाला यह जो मैदान है, इसके तट में जलोढ़क बहुत अधिक देखने को मिलते हैं, जबकि तट का जो आंतरिक क्षेत्र है यहाँ पर लेटराइट मिट्टी का जमाव पाया जाता है। समुद्र के जुरासिक और क्रिटेशियस युगीन जमाव इस तट में उस समय की शैलें यहाँ पर देखने को मिलती है। यहाँ पर कुछ छितरी हुई पहाड़ियाँ हैं और ये पहाड़ियाँ यहाँ पर काफ़ी दूर तक फैली हुई है। इस क्षेत्र की जो प्रमुख नदियाँ हैं, इन नदियों में पालर, पोन्नायर, कावेरी और वैगाई नदी प्रमुख है। यहाँ पर जो कावेरी नदी का जो डेल्टा है वो तिरुचिरापल्ली के पास में स्थित है।
पूर्वी तट बहुत कम कटा फटा है, जबकि पश्चिमी तट बहुत अधिक कटा फटा है और ये अधिक कटे फटे होने के कारण पश्चिमी तट में प्राकृतिक बंदरगाह अधिक है, लेकिन पूर्वी तट कम कटा फटा होने के कारण यहाँ पर पोताश्रयों का अभाव देखने को मिलता है। लेकिन इस तट का बहुत ही मंद ढाल और यहाँ पर जो ऊंचाई है यह पंद्रह फीट तक ही, पंद्रह मीटर तक ही इसकी ऊंचाई पाई जाती है और समुद्र बहुत ही शांत प्रकार का है, इसलिए यहाँ पर पोताश्रय बनाना बहुत आसान या सुविधापूर्ण हम इसको कह सकते हैं। लगभग साढ़े छः सौ मीटर की लंबाई और 120 मीटर की चौड़ाई वाला यह जो मैदान है, इसके तट में जलोढ़क बहुत अधिक देखने को मिलते हैं, जबकि तट का जो आंतरिक क्षेत्र है यहाँ पर लेटराइट मिट्टी का जमाव पाया जाता है। समुद्र के जुरेसिक और क्रिटेशियस युगीन जमाव इस तट में उस समय की शैलें यहाँ पर देखने को मिलती है। यहाँ पर कुछ छितरी हुई पहाड़ियाँ हैं और ये पहाड़ियाँ यहाँ पर काफ़ी दूर तक फैली हुई है। इस क्षेत्र की जो प्रमुख नदियाँ हैं, इन नदियों में पालर, पोन्नायर, कावेरी और वैगाई नदी प्रमुख है। यहाँ पर जो कावेरी नदी का जो डेल्टा है वो तिरुचिरापल्ली के पास में स्थित है। पूर्वी तट बहुत कम कटा फटा है, जबकि पश्चिमी तट बहुत अधिक कटा फटा है और ये अधिक कटे फटे होने के कारण पश्चिमी तट में प्राकृतिक बंदरगाह अधिक है, लेकिन पूर्वी तट कम कटा फटा होने के कारण यहाँ पर पोताश्रयों का अभाव देखने को मिलता है। लेकिन इस तट का बहुत ही मंद ढाल और यहाँ पर जो ऊंचाई है यह पंद्रह फीट तक ही, पंद्रह मीटर तक ही इसकी ऊंचाई पाई जाती है और समुद्र बहुत ही शांत प्रकार का है, इसलिए यहाँ पर पोताश्रय बनाना बहुत आसान या सुविधापूर्ण हम इसको कह सकते हैं। यहाँ पर कुछ बंदरगाह बनाए गए हैं, जिसमें प्रमुख बंदरगाह आप देख रहे हैं यहाँ पर कलकत्ता, पारादीप, विशाखापट्टनम और चेन्नई, ये प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय स्तर के बंदरगाह यहाँ पर बनाए गए हैं। दूसरा तट पश्चिमी तट है। भारत का बहुत ही महत्वपूर्ण तट है। उत्तर में आप देख रहे हैं गुजरात से लेकर के दक्षिण में कन्याकुमारी तक यह लगभग 2500 मीटर की लंबाई में स्थित है। इसकी चौड़ाई अपेक्षाकृत कम है, इसकी चौड़ाई 70 मीटर तक ही है।
यह जो तट है काफ़ी कटा-फटा है और पोताश्रय या बंदरगाहों के लिए बहुत ही अनुकूल दशाएं यहाँ पर पाई जाती है। यहाँ पर भी इस तट का भी विभाजन किया गया है। सबसे पहला जो तट है ये कहलाता है गुजरात का मैदान। देखिए आप उत्तर में गुजरात का मैदान, यहाँ पर साबरमती और माही नदी से यह मैदान बना हुआ है। इसके दक्षिण में गंगा नदी का मुहाना है और इसके उत्तर में ये जो मैदान है इसके उत्तरी भाग में कच्छ का रन है, जो कि यहाँ निरंतर ज्वार आते आने के कारण यहाँ पूरी तरीके से कीचड़ की स्थिति बनी रहती है। लग ये संपूर्ण क्षेत्र जो है ये बलुआ और बेसाल्ट से बना हुआ है। इसका जो दक्षिणी भाग है ये काठियावाड़ कहलाता है। यह क्रोड लावा से निर्मित क्षेत्र है। इसके पूर्व में भावनगर और पश्चिम में द्वारका का क्षेत्र है, जो कि तृतीय युग की चीका मिट्टी से बना हुआ माना जाता है। फिर दूसरा जो है यह कोंकण तट। कोंकण तट भुज और गोवा के बीच में यह तट लगभग 530 किलोमीटर की लंबाई और 20 से 30 किलोमीटर की चौड़ाई के क्षेत्र में विद्यमान है। बच्चों, आपने तटों का प्रकार पढ़ा होगा। यह रिया तट का एक प्रकार माना जाता है। यहाँ पर जो प्रमुख नदियाँ हैं इसमें उल्हास और वैतारणी नदी है, जो कि तट के समानांतर लंबे तक प्रवाहित होने के बाद समुद्र में गिरती है, जबकि सावित्री और विशिष्टी नदी जो है वह सामान्य इसका प्रवाह अनुप्रस्थ प्रवाह है और यह फिर आ, समुद्र में जाकर के मिलती है। यहाँ की जो प्रमुख नदियाँ हैं इसमें शरावती नदी, आपने नाम सुना होगा बच्चों, जोग फॉल, जोग प्रपात, यह इसी शरावती नदी पर आ, है। इसके अलावा अन्य नदियाँ जो है यह है मांडवी, रचोल, काली, गंगावली, बेड़ती, टेडरी और नेगावती, ये यहाँ की प्रमुख नदियाँ हैं। इसके उत्तर में जो कोंकण तट है यह निर्गत प्रकार का तट है, जबकि दक्षिण का जो कर्नाटक का तट है यह निर्गम प्रकार का तट है। तो ये निर्गम और निर्गत ये तटों के ऊंचाई नीचाई की विशेषता भी यहाँ देखने को मिलती है। फिर गोवा तट, इसको कर्नाटक तट भी कहते हैं। जैसे मैंने बताया था कि कोंकण तट जो है वो निर्गत है, तो कर्नाटक तट निर्गम की स्थिति में है। यह गोवा कर्नाटक तट है, लगभग इसकी लंबाई 225 मीटर तक पाई जाती है। ये जो कोंकण और गोवा कर्नाटक के बीच में जो मैंने अभी नदियों का उल्लेख किया है वो नदियाँ यहीं पर स्थित है। फिर अगला है केरल तट, लगभग साढ़े पाँच सौ मीटर की लंबाई और यहाँ पर केरल तट थोड़ा चौड़ा है। यहाँ पर यह 40 से 80 किलोमीटर चौड़ाई यहाँ पे देखने को मिलती है। इस क्षेत्र में जो पालघाट का क्षेत्र है ये सबसे अधिक चौड़ा क्षेत्र है। यहाँ पर प्रवाल भित्तियाँ और ऊंची प्रवाल की दीवारें भी पाई जाती है। यहाँ पर लैगून और जो बैक वाटर कहते हैं, पश्च जल का क्षेत्र, यहाँ पर कुछ जल समुद्र के अंदर से आकर के कहीं पर जम गए हैं, तो ऐसे क्षेत्र यहाँ देखने को मिलते हैं। यहाँ की जो प्रमुख नदी है इसमें बेपोर, पेन्नानी और पेरियार ये प्रमुख नदियाँ हैं। तो पूर्वी तट और पश्चिमी तट ये दो तटीय संरचना है। बच्चों, मैंने बताया था कि मुख्य भारत में ये प्रमुख स्थलाकृति है, लेकिन भारत का जो वर्चस्व है ये केवल मुख्य भूमि तक ही नहीं बल्कि भारत के अंतर्गत कुछ द्वीप समूह भी सम्मिलित हैं और इसलिए हम एक द्वीप समूह को एक अलग भौगोलिक स्वरूप में इसका अध्ययन करते हैं। भारत में भी जो द्वीप समूह है, तट के पास तो बहुत कम द्वीप है जो डेल्टा के आसपास बने हैं, लेकिन तटों से दूर पर्याप्त द्वीप समूह है। भारत के दोनों तटों पर यानी कि बंगाल की खाड़ी और अरब सागर, ये दोनों क्षेत्रों में असंख्य बहुत सारे द्वीप है और इन द्वीपों का यदि हम उल्लेख करें तो बंगाल की खाड़ी में लगभग 572 द्वीप हैं, जिसमें से 37 द्वीप ऐसे हैं जिसमें मानव निवास करते हैं।
सभी द्वीप ये जीव जंतु और वनस्पतियों से घने बसे द्वीप हैं। यहाँ पर बंगाल की खाड़ी में जो द्वीप समूह फैला हुआ है, यह छः डिग्री से लेकर चौदह डिग्री उत्तरी अक्षांश के बीच में और वहीं बयानबे अंश से चौरानवे अंश पूर्वी देशांतर के बीच में यह द्वीप विद्यमान है, जिसको हम अंडमान और निकोबार द्वीप के नाम से जानते हैं। ये द्वीप जो है, उत्तरी भाग में अंडमान द्वीप है और दक्षिण में निकोबार द्वीप है। अंडमान द्वीप का जो क्षेत्रफल है, यह लगभग 6475 वर्ग किलोमीटर है, जबकि निकोबार द्वीप जो है वह एक हज़ार आठ सौ बावन वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में फैला हुआ है। यहाँ पर ये जो बंगाल की खाड़ी के द्वीप है, ये प्रायः द्वीप ऊंचे पर्वतों का एक हिस्सा है और कहीं-कहीं ज्वालामुखी से निर्मित द्वीप भी देखने को मिलते हैं। बच्चों, आपको पता होगा कि यहाँ पर निकोबार द्वीप में एकमात्र जागृत ज्वालामुखी है, जिसको बैरन आइलैंड के नाम से जाना जाता है। और यह एकमात्र जागृत ज्वालामुखी भारत के निकोबार द्वीप में यानी दक्षिण में फैला हुआ है। अंडमान और निकोबार को अलग करने वाली 10 अंश की अक्षांश को हम 10 डिग्री चैनल के नाम से जानते हैं और ये अंडमान और निकोबार को दो भागों में बांटती है। इस क्षेत्र में जो असंगठित कंकड़ पत्थर और गोलाश्म के अवशेष देखने को मिलते हैं। यहाँ पर कुछ ऊंची चोटी है, जैसे कि अंडमान की जो सबसे ऊंची चोटी है यह सैदल चोटी है, जो लगभग 738 मीटर की ऊंचाई में है। इसके अलावा कुछ और भी अन्य शिखर है। मध्य अंडमान में 515 मीटर की ऊंचाई में और दक्षिणी अंडमान में 460 मीटर की ऊंचाई के शिखर यहाँ ऊंचे शिखर के रूप में देखने को मिलते हैं। निकोबार में ग्रेट निकोबार की सबसे ऊंची चोटी जो है वो 442 मीटर ऊंची चोटी है, जिसको माउंट धुइल्ला के नाम से जाना जाता है। तो बच्चों, ये तो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के बारे में हमने जाना। फिर दूसरा जो द्वीप है, ये अरब सागर के द्वीप है। अरब सागर में जो द्वीप है, ये आठ अंश उत्तर से तेरह अंश उत्तर अक्षांश और इकहत्तर अंश से चौहत्तर अंश पूर्वी देशांतर के बीच में स्थित है। यहाँ तीन प्रमुख द्वीप है। इन द्वीपों को अमीनी दीवी द्वीप, ये उत्तर में स्थित है, मध्य में लक्षद्वीप और दक्षिण में मिनिकॉय द्वीप के नाम से इसे हम जानते हैं। ये सभी द्वीपों की विशेषता है कि ये प्रवाल द्वीप है और यहाँ पर ऊंची ऊंची प्रवाल भित्ति देखने को मिलती है। इसका जो क्षेत्रफल है, ये सभी द्वीपों का मिला करके चार सौ तिरपन वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में यह द्वीप फैले हुए है और 11 डिग्री चैनल जो है वह इन द्वीपों को, अमीनी और मिनिकॉय द्वीपों को यह बांटती है। यहाँ पर इसके अलावा जो कोंकण तट है, इस तट के पास में भी कुछ द्वीप देखने को मिलते हैं। इसमें सालसीट और मुंबई और एक और द्वीप है ट्राम्बे द्वीप। ये तीन प्रमुख द्वीप जो है ये कोंकण तट के आसपास में मिलते हैं। वैसे जो अरब सागर के अधिकांश जो द्वीप है, ये द्वीप असंबद्ध है। यहाँ पर असंबद्ध गुटिकाएं, उसके अलावा कहीं-कहीं पर गोलाश्म भी देखने को मिलता है। इन द्वीपों की संख्या 36 है और इसमें से 11 द्वीप ऐसे हैं जिसमें मानव की बसाहट है। बच्चों, ये तो अरब सागर और बंगाल की खाड़ी के द्वीप हुए। इसके अलावा दक्षिण में मन्नार की खाड़ी, आपने ये नाम सुना होगा, जो कि भारत और श्रीलंका के बीच में स्थित है। इस मन्नार की खाड़ी में पंबन द्वीप स्थित है और यह जो पंबन द्वीप है ये पूरी तरीके से पथरीला है। आपने एक और नाम सुना होगा, रामगमन पथ। ये रामगमन पथ जो है रामनद से धनुषकोटि से यह प्रारंभ होता है। तो यहाँ पर यह जो द्वीप है पंबन द्वीप, ये रामनद और धनुषकोटि रेलमार्ग अब बिछाया गया है। इस रेलमार्ग की मुख्य भूमि से यह अब जुड़ गया है। तो इस प्रकार से भारत के अध्ययन में हमने इन सभी भागों का प्रमुख रूप से अध्ययन किया है और द्वीप समूह भी इसके महत्वपूर्ण धरातलीय क्षेत्र में गिने जाते हैं।